मतलब इंजन की आवाज़ यहाँ हल्का सा पता लग रहा है। वो इस गाड़ी में है सेफ्टी। हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो आज मैं बनाने एक नई वीडियो। तो गाइस अगर आपने लास्ट वीडियो नहीं देखी है जिसमें मैंने इस गाड़ी की Hyundai Exter की डिलीवरी ली थी, तो वो जाके आप आई बटन में देख सकते हो और डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाके भी देख सकते हो। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि मुझे ये गाड़ी कितने की पड़ी, कौन सा वेरिएंट है, क्या क्या फीचर मिलते हैं इसमें, और मैंने यही गाड़ी क्यों चूज़ करी, मतलब Hyundai Exter को मैं क्यों खरीद के लाया जबकि मैं बहुत सारी गाड़ियाँ देख रहा था। तो वो सब कवर होने वाला है इस वीडियो में। तो गाइज आइए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो गाइज सबसे पहले तो ये गाड़ी मुझे ऑन रोड लगभग 10 लाख रुपए की पड़ी है, जिसमें एक्सटेंडेड वारंटी, इंश्योरेंस वगैरह, रजिस्ट्रेशन वगैरह सारी चीज़ें इंक्लूडेड है। और ये जो वेरिएंट है Hyundai S X A M T है, S X A M T, इसके ऊपर आपको S X optional, S X optional connect देखने को मिल जाता है, जिसमें कि आपको कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा मिल जाएगी, जैसे कि आपको पुश बटन स्टार्ट मिल जाएगा, आपको कूल ग्लव बॉक्स मिल जाएगा, नीचे की तरफ एम्बिएंट लाइट मिल जाएगी, आपको ऊपर डैश कैम मिल जाएगा, जो कि मैं डैश कैम ऑलरेडी लगा चुका हूँ। कंपनी फिटेड ना लेके मैंने अपना डैश कैम ऑलरेडी इसमें लगा लिया है। तो ये सब चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। अब बात करते हैं कि इसमें क्या क्या चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, मतलब क्या क्या फीचर आपको देखने को मिलते हैं। देखो इसमें आपको प्रोजेक्टर सेटअप आता है और इसमें हेलोजन बल्ब मिलते हैं। ये डी आर एल है, जो कि जब आप इंडिकेटर देते हो डी आर एल बंद हो जाता है और खाली इंडिकेटर चलते हैं। अब इधर आओगे तो आपको यहाँ पे आपके इंडिकेटर मिल जाते हैं, जो कि फेंडर फेंडर में नहीं मिलते, जो कि बेस वेरिएंट में आपको फेंडर में देखने को मिलते हैं। आपको सनरूफ देखने को मिल जाती है, आपको स्टील व्हील्स मिलते हैं 15 इंच के, जो कि थोड़े थोड़े अलॉय व्हील्स टाइप स्टाइल में लगते हैं। और अगर पीछे की तरफ आओगे तो आपको कोई भी रियर वाइपर और वॉशर नहीं मिलता है। अब अंदर चलते हैं और अंदर क्या क्या है वो चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। तो अब अंदर की बात करें, अंदर आपको क्या क्या फीचर मिल जाते हैं। देखो एस एक्स वेरिएंट में आपको टच स्क्रीन मिल जाता है, जो कि सेम आपका मतलब ऊपर तक भी जाता है, सेम साइज का टच स्क्रीन आता है, बट उसमें थोड़े कनेक्ट कार फीचर वाले ऑप्शन मिल जाते हैं। थोड़ी डिफरेंट है वो टच स्क्रीन, बट फीचर इसमें एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ वायरलेस चार्जर नहीं मिलता, ये AMT है तो आपको ऑटोमेटिक गियर बॉक्स मिलता है। यहाँ पे आपको पेडल शिफ्टर मिल जाते हैं और ये पूरा डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर मिल जाता है। अगर मैं अब इसमें अंदर जाऊं तो इस ये पूरा डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर मिल जाता है, जिसमें कि आपको मतलब सर्विस की वार्निंग आती है और इसमें आपको टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम भी मिल जाता है। दूसरी चीज़, इसमें आपको क्रूज कंट्रोल मिल जाता है, आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है, आपको सनरूफ मिल जाता है। तो मतलब जो भी ज़रूरत की फीचर्स है वो सारे आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। अगर मैनुअल में इस वेरिएंट को आप लेने जाते हो दिल्ली एनसीआर में तो लगभग 9 लाख रुपए का पड़ेगा। और ये जो ऑटोमेटिक वेरिएंट है सिक्सटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ वैसे एक्स्ट्रा है, और थोड़े से पैसा एक्स्ट्रा आपके रजिस्ट्रेशन, इंश्योरेंस और इन सब चीज़ों में लग जाते हैं। तो उसकी वजह से ये मतलब पूरे 10 लाख नहीं, क्लोज टू 10 लाख आपको ये पड़ेगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि मैंने Hyundai Exter ही क्यों शॉर्ट करी। देखो मैं टाटा के शोरूम गया था, मारुति के शोरूम गया था, नेक्सा के शोरूम गया था, टोयोटा के शोरूम गया था, मैंने सारी गाड़ियां कवर करी थी और उसमें मैंने पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स उन गाड़ियों के बताए थे। अगर वो आपने पूरी नहीं देखी है, मतलब पूरी प्लेलिस्ट नहीं देखी है, तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक और आई बटन में आपको आ रही होगी, वहां जाके आप देख सकते हो। तो सबसे पहले बात करते हैं कि कौन कौन सी गाड़ी मेरी शॉर्टलिस्ट हुई थी। देखो मारुति में मैं जब गया था तो मुझे स्विफ्ट सही लग रही थी, बट मुझे पता है उसका नया वेरिएंट आना था, तो इस वजह से मैंने स्विफ्ट रिजेक्ट कर दी थी। और दूसरी चीज़, स्विफ्ट में मुझे जो फीचर्स चाहिए थे वो भी नहीं मिल रहे थे, top of the line variant में ही जाके मिल रहे थे, तो वो मेरा तभी थोड़ा सा बाहर हो गया था। उसके बाद हम गए थे टाटा पे। टाटा पे हमने टियागो देखी थी, एल्ट्रॉस देखी थी, पंच देखी थी। तो उसमें दो गाड़ी मुझे सही लग रही थी, वो थी पंच और एल्ट्रॉस। बट जब मैंने दोनों गाड़ियों की टेस्ट ड्राइव ली, उसके बाद मैंने टेस्ट ड्राइव आपकी Hyundai में आके ग्रैंड आई टेन की भी ली, तो जो ग्रैंड आई टेन थी उसका इंजन काफ़ी रिफाइंड था। तो मैं ये समझ गया था कि मुझे जो इंजन चूज करना है वो 1200 सीसी वाला ही चूज करना है, बट वो मुझे Hyundai या मारुति का चूज करना है क्योंकि वो काफ़ी रिफाइंड है, फोर सिलेंडर इंजन है और उसकी जो लाइफ होगी वो काफी बेटर रहने वाली है। तो इसी वजह से मैंने टाटा, मतलब वहां से मेरी कट हो गई थी। मैं ये बिल्कुल मानता हूं, बिल्कुल मानता हूं कि हाँ उनमें सेफ्टी बहुत अच्छी है, बट एक्चुअल में मुझे लेना था ऑटोमेटिक वेरिएंट, और ऑटोमेटिक के साथ जो वो 1200 सीसी क्लब इन होता है तो एल्ट्रॉस में तो वो बहुत ही बहुत ही ज़्यादा अंडर पावर्ड हो जाता है। तो मतलब आपको थोड़ी सी चढ़ाई पे भी चढ़ाना है तो वहाँ पे आपकी गाड़ी थोड़ी सी मतलब सांस छोड़ने लगती है। उसके बाद जब आप Tata Punch में जाओगे उसमें भी AMT आता है, तो उसके जो नॉर्मल जो बारह सौ सीसी है उसमें ही वो बहुत काफ़ी अंडर पावर लगता है, तो AMT के साथ तो वो बिल्कुल ही बिल्कुल ही बैठ जाता। तो इसी वजह से मैंने Tata Punch वहां से अपनी लिस्ट से बाहर कर दी थी। फिर टोयोटा बची और नेक्सा बची थी। नेक्सा में मैंने फ्रॉन्क्स का रीजन बताया था कि वो उसका जो ऑटोमेटिक था सब अच्छा था, इंजन अच्छा था, वो हज़ार टर्बो वाला, उसमें अच्छी खासी पावर मिलती, चलाने में बहुत मजा आता, बट वो मेरे बजट के बाहर जा रहा था। तो उसमें नेक्सा में जो मुझे गाड़ी समझ आई थी वो आई थी जो नई वाली Baleno आई है, वो मुझे बिल्कुल परफेक्ट लग रही थी। मतलब उसमें मुझे एक ही चीज़ की कमी थी कि उसमें टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम नहीं था, उसके अलावा मुझे उस गाड़ी में कोई भी कमी नहीं लग रही थी। और तो वो लगभग मेरी तरफ से एक गाड़ी थी जो मेरी फाइनलाइज हो चुकी थी। फिर अब दूसरी गाड़ी की बात करें तो मैं जब Hyundai पे गया, Hyundai पे भी ग्रैंड आई टेन जो थी वो मुझे काफ़ी समझ आ रही थी। उसकी ड्राइव लेने के बाद मतलब इसमें जो पावर है, मिड रेंज में जो पंच है वो काफ़ी अच्छा है, बिल्कुल अंडर पावर सा नहीं लगता है। मतलब अगर नॉर्मल आप सिटी ड्राइव में चल रहे हो तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि पावर कहीं भी लैक कर रहा है। अंदर की इंटीरियर क्वालिटी बहुत अच्छी थी, आपको फीचर भी सारे मिल रहे थे। बस एक ही ड्रॉबैक आ रहा था कि दोनों गाड़ी जो मैंने शॉर्टलिस्ट करी थी उनमें थोड़ा सा सेफ्टी का कंसर्न था, तो बस वही चीज़ थी। बट मैंने जैसे पहले भी बोला था कि मुझे एक तो 10 लाख के अंदर गाड़ी चाहिए, मुझे सारे फीचर चाहिए, सेफ्टी में मुझे दो एयरबैग से प्लस मिल जाएगा तो मैं उसको कंसिडर कर सकता हूँ। और मुझे प्योरली सिटी ड्राइव के लिए गाड़ी चाहिए थी क्योंकि ऑटोमेटिक लेनी थी, क्योंकि हम हाईवे पे अपनी इको स्पोर्ट को तो चलाते चलाते जो आपको पता है। तो मुझे इसी पर्पज से एक ऐसा इंजन चाहिए था जो काफी रिलायबल हो, सिटी ड्राइव में कभी परेशान ना करे, नॉइज ना करे, चलाने में थोड़ा कंफर्ट और रिलायबिलिटी पॉइंट हो। फिर उसके बाद जब हमें पता लगा कि भाई Hyundai Exter आ रही है जिसमें कि सेम इंजन होने वाला है और वही ग्रैंड आई टेन को थोड़ा उठा दे रहे हैं, तो मैंने वो गाड़ी प्री बुक कराई थी जो कि मैंने आप लोगों के साथ भी शेयर करा था, उसकी भी वीडियो मैंने डाली थी। तो जब Hyundai Exter लॉन्च हुई तो इसका जब top of the line variant गया था वो साढ़े ग्यारह लाख रुपए का गया था, मतलब सारे बेल्स एंड फीचर्स ऑटोमेटिक में।
तब मुझे लगा था कि यार ये गाड़ी ओवर प्राइस्ड है और अब मैं ये गाड़ी शायद नहीं लूंगा और मैं Baleno या ग्रैंड आई टेन में से ही लूंगा। बट जब मैंने इसके फीचर वाइज वेरिएंट देखे तो इसका जो एस एक्स था, जो कि मैंने एक वीडियो बनाई थी सबसे वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट कौन सा है, तो उसी टाइम मैंने डिसाइड कर लिया था कि हाँ यार इसका जो एस एक्स है इसमें मुझे सारे फीचर, जैसे कि आपको टच स्क्रीन मिल गया, क्रूज कंट्रोल मिल गया, टायर प्रेशर मिल गया, छह एयर बैग मिल गया जो मैं कह रहा था दो से प्लस होगा, सनरूफ जो कि मुझे नहीं चाहिए था वो भी मिल गया था, प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल गए थे। तो मतलब ऐसी कोई भी कमी नहीं थी इस फीचर में। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल गया था क्योंकि Hyundai का मैनुअल वाला बहुत ही खराब है, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल गया था। मतलब एक एक फीचर जो मैं चाह रहा था अपनी गाड़ी में वो मिल गया था। बस इसमें जो मिसिंग है वो है आर्मरेस्ट, जो कि मुझे लगता है बाहर से ईजिली लग सकता है, तो मैंने उसको एज सच कोई मेजर प्रायोरिटी नहीं दी। तो उसके बाद हमारी फाइनल हो गई Hyundai Exter, क्योंकि एक तो नया फेस था, नई गाड़ी, ग्रैंड आई टेन लेता उससे काफ़ी बेटर लग रही है लुक्स में ये, और थोड़ा और इसके अंदर स्पेस भी काफ़ी अच्छा बढ़ गया है। तो जब इसका रिव्यू आएगा मैं सारी चीज़ें आपको दिखाऊंगा। इसमें स्पेस बहुत अच्छा है, बूट स्पेस अच्छा है, पीछे का जो कंफर्ट है सिटिंग का वो बहुत अच्छा है चलाने में। मतलब अभी भी मैं अगर अभी गाड़ी स्टार्ट करूंगा ना, देखो आप सुनना, ये गाड़ी अभी 700 आरपीएम पे है, 700 आरपीएम्स, और नॉइज वाइब्रेशंस आप देख सकते हो। आप स्टीयरिंग पे देखो, जीरो वाइब्रेशंस। गाड़ी के अंदर मुझे तो आवाज आ भी नहीं रही है, ये देखो आप। अब मैं आपको बाहर ले जाके दिखाता हूँ, आप यहाँ सुनो आप, मतलब इंजन की आवाज यहाँ हल्का सा पता लग रहा है कि इंजन ऑलरेडी स्टार्टेड है। तो इन्हीं रीजंस की वजह से मैंने इस गाड़ी की टेस्ट ड्राइव ली, मुझे सारी चीजें अच्छी लगी। बस मैं जो मेजर पॉइंट मिस कर रहा था वो इस गाड़ी में है सेफ्टी। छह एयरबैग स्टैंडर्ड दी है। मैं इस गाड़ी को बिल्कुल भी अभी सेफ नहीं मान रहा हूँ जब तक इसकी क्रैश टेस्ट रिपोर्ट नहीं आ जाती। Hyundai अगर इसका क्रैश टेस्ट करा दे और ये अच्छा स्कोर कर जाए तो मैं कहूंगा इस सेगमेंट में ये बहुत ही बढ़िया गाड़ी है। सिटी ड्राइव के लिए इसका जो स्टीयरिंग व्हील है इतना लाइट है, इतना लाइट है कि आपको पता ही नहीं लगेगा कि आप गाड़ी चला रहे हो, ऑटोमेटिक वैसे ही है। तो मतलब आपको इतना कंफर्ट आ रहा है मुझे इसे अभी सिटी ड्राइव में चलाने में, ट्रैफिक में चलाने में, सब कुछ इतना बढ़िया लग रहा है। लगभग 600 किलोमीटर मैंने गाड़ी चला ली है ऑलरेडी और गजब लेवल का मुझे वो आ रहा है। तो इसी रीजन की वजह से मैंने Hyundai Exter चूज करी और बाकी देखते हैं कैसा लगता है। फर्स्ट बैच की गाड़ी लिए कोई इशू आता है, कोई भी दिक्कत आती है तो वो आप लोगों के साथ जरूर शेयर होगी। अगर आप भी प्लान कर रहे हैं और आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है Hyundai Exter से रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर डालना, मैं उसका जवाब आपको जल्द से जल्द दूंगा। तो ये सारे कुछ रीजन रहे, ये फीचर इस गाड़ी में मिलते हैं, इतने की पड़ी, कौन सा वेरिएंट मैंने लिया। अगर आपको लगता है कि आपको पुश बटन स्टार्ट ये सब चाहिए तो आप एक वेरिएंट ऊपर जा सकते हो, बट मेरे हिसाब से अभी भी S X is the most value for money variant. तो गाइस इस वीडियो के लिए था, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई। पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन जरूर दबाएगा जिससे आपको मिले नोटिफिकेशन सबसे पहले। तो गाइस मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।